Welcome students तो आज हम इकॉनमी ऑफ उत्तर प्रदेश का जो पेपर थर्ड ईयर में सेमेस्टर सिक्स के अंतर्गत है, उसके कुछ टॉपिक को कवर करेंगे और इसमें सबसे पहले है Demographic Profile of Uttar Pradesh. तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए डेमोग्राफिक प्रोफाइल का मतलब क्या होता है। डेमोग्राफिक प्रोफाइल का मतलब होता है कि किसी भी स्थान विशेष की जो जनसंख्या है वहाँ के जो कुछ डेमोग्राफिक वेरिएबल जैसे डेथ, बर्थ, मॉर्टेलिटी इत्यादि तथा इनमें होने वाले जो परिवर्तन है निश्चित समयावधि के दौरान, उसके बारे में हम अध्ययन करते हैं कि किसी एक स्थान विशेष में कितना पॉपुलेशन डेंसिटी है, कितना साक्षरता दर है, कितना लिंग अनुपात है, कितना शिशु लिंग अनुपात है, या कितना शिशु मृत्यु दर है या मातृत्व मृत्यु दर है इत्यादि। जब हम वेरिएबल्स के बारे में अध्ययन करते हैं, उनमें होने वाले परिवर्तनों को, तो इसे ही हम डेमोग्राफिक प्रोफाइल कहते हैं। तो उत्तर प्रदेश के बारे में हम कुछ इंपॉर्टेंट बातें जान लें कि अगर हम क्षेत्रफल के आधार पर देखें तो भारत में उत्तर प्रदेश का चौथा स्थान है, ठीक है, चौथा सबसे बड़ा राज्य है भारत का। और अगर हम जनसंख्या के आधार पर देखें तो सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य जो है वो भारत में उत्तर प्रदेश है, ठीक है। और उत्तर प्रदेश की जो जनसंख्या है वो भारत के पड़ोसी देश यानी पाकिस्तान की जनसंख्या के लगभग बराबर है। अगर हम उत्तर प्रदेश को एक देश के रूप में कंसीडर करें तो विश्व में पाँचवीं सबसे अधिक जनसंख्या वाला ये राज्य है, ठीक है। अब हम उत्तर प्रदेश का देखेंगे कि आ, क्या है कि उत्तर प्रदेश में कितना प्रतिशत जनसंख्या जो है निवास करती है, तो 16.49% मतलब भारत की कुल जनसंख्या का 16.49% हिस्सा भारत सॉरी उत्तर प्रदेश में निवास करता है अकेले। अब हम डिकेडल ग्रोथ की बात करेंगे, यानी एक दशक के दौरान कितना ग्रोथ उत्तर प्रदेश में हुआ है, वो है 20.09% एंड इंडिया का 17.64%, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि मैक्सिमम जो डिकेडल, डिकेडल ग्रोथ रजिस्टर की गई उत्तर प्रदेश में वो किस उसमें की गई थी, आ, किस जनसंख्या के गणना के दौरान की गई थी, तो वो 2011 है। और अगर भारत का देखेंगे तो 1971 में जो गणना जनगणना की गई थी उस दशक में सबसे अधिक ग्रोथ हुई थी, ठीक है। अब हम उत्तर प्रदेश की जनसंख्या के बारे में जानेंगे कि उत्तर प्रदेश की जो जनसंख्या है वो 19.9 करोड़ के है आ, के आसपास है, जो कि 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग बताया जा रहा है। आपको पता होगा कि भारत में जो जनगणना होती है हर दसवें साल पर होती है, पर कोविड के कारण 2021 में जो जनसंख्या की जनगणना होने वाली थी वो नहीं समय पर हो पाई है। और भारत की जो जनसंख्या है वो 121 करोड़ है, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश भारत है। चाइना को उसने पछाड़ दिया है जनसंख्या के मामले में, यानी चाइना अब दूसरे स्थान पे है और इंडिया पहले स्थान पे है। अब हम उत्तर प्रदेश के कुछ जो डेमोग्राफिक वेरिएबल्स हैं, जैसे क्रूड बर्थ रेट क्या है, ये 25.9 है। क्रूड डेथ रेट क्या है, 6.7 है। इन्फेंट मॉर्टिलिटी यानी शिशु मृत्यु दर कितना है, वो 41 है। या मैटरनल, मैटरनल मॉर्टिलिटी रेट क्या है, ये 216 है, 216, ठीक। ये अभी आप पढ़ लीजिए, नीचे हम आपको इसका जो कॉन्सेप्ट है उसके बारे में बताएंगे। सेक्स रेशियो का कितना है, अगर हम इंडिया उत्तर प्रदेश का देखें तो नौ है और भारत का देखें तो नौ सौ तिरालीस है। सेक्स रेशियो मतलब प्रति एक हज़ार पुरुषों पर कितनी महिलाएँ हैं। तो भारत में जो ये आंकड़ा है वो नौ सौ तिरालीस का है और अगर उत्तर प्रदेश के संदर्भ में हम जानें तो 912 है, ठीक है। रूरल एरिया में 918 है सेक्स रेशियो और अर्बन एरिया में आठ सौ चौरानवे, यानी रूरल एरिया में सेक्स रेशियो तब भी ज़्यादा है उत्तर प्रदेश में, जबकि अर्बन एरिया में कम है। चाइल्ड सेक्स रेशियो यानी ज़ीरो से लेकर छः वर्ष की आयु तक एक हज़ार बालकों पर कितनी बच्चियाँ हैं, ठीक है। तो चाइल्ड सेक्स रेशियो इंडिया का जो है वो 918 है और उत्तर प्रदेश का 902 है। रूरल एरिया का अभी भी अर्बन एरिया से ज़्यादा है, 906 है रूरल एरिया का और अर्बन एरिया का आठ सौ पचासी है। अगला है कि पॉपुलेशन डेंसिटी का क्या मतलब होता है। इसका मतलब होता है पर स्क्वायर किलोमीटर रहने वाले लोगों की संख्या कितनी है। 2011 के आंकड़े के अनुसार उत्तर प्रदेश में पर स्क्वायर किलोमीटर में लगभग 828 लोग रहते हैं, जबकि अगर भारत का देखें तो तीन सौ बयासी है, ठीक है। इलाहाबाद जो डिस्ट्रिक्ट है वो उत्तर प्रदेश का हाईएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी वाला डिस्ट्रिक्ट है और चित्रकूट चित्रकूट डिस्ट्रिक्ट जो है वो लोएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी वाला डिस्ट्रिक्ट है उत्तर प्रदेश का। अब लिटरेसी रेट की बात करें तो लिटरेसी रेट का मतलब होता है कि वह व्यक्ति जिसकी उम्र सात या इससे अधिक हो, अगर वो पढ़ और लिख दोनों ही सकता है और किसी भी भाषा में चीज़ों को पढ़ लिख सक, पढ़ सकता है, लिख सकता है, समझ सकता है, तो हम उसे लिटरेट मानते हैं, ठीक है। और उत्तर प्रदेश में जो लिटरेसी रेट है वो sixty seven point six eight percent है। मेल की जो लिटरेसी रेट है seventy seven point two eight and female की जो है fifty seven point one eight. Uttar Pradesh में जो गौतम बुद्ध नगर है वो सबसे अधिक, वहाँ पे सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट पाई जाती है और श्रावस्ती में सबसे कम लिटरेसी रेट पाई जाती है। यहाँ महिला की जो अगर हम साक्षरता दर देखें, चाहे पुरुष की साक्षरता दर, दोनों ही श्रावस्ती में सबसे कम है। अब एक टर्म बहुत यूज़ किया जाता है डेमोग्राफिक डिविडेंड का मतलब क्या होता है। इसका मतलब होता है कि जब आप किसी भी अर्थव्यवस्था में जनसंख्या, किसी भी अर्थव्यवस्था की जनसंख्या में जो आयु की संरचना है उसमें परिवर्तन होने के कारण क्या हो, इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ने की संभावना हो, या हम दूसरे शब्दों में ये कह सकते हैं कि अगर किसी भी देश की अर्थव्यवस्था में वर्किंग एज पॉपुलेशन जो है नॉन वर्किंग एज पॉपुलेशन से ज़्यादा हो तो उसे हम डेमोग्राफिक डिविडेंड कहते हैं। यानी हम इसका प्रयोग क्या कर सकते हैं, यानी हमारे यहाँ यंगर पॉपुलेशन या यूथ की जनसंख्या ज़्यादा है जिसका प्रयोग करके कोई भी देश अपनी आर्थिक विकास की गति को तीव्र कर सकता है, ठीक है। उत्तर प्रदेश में क्या है, ये इसका फ़ायदा है, हमारे यहाँ लगभग 62% जो है वर्किंग एज पॉपुलेशन है और अगर उत्तर प्रदेश में शिक्षा, स्वास्थ्य, स्किल डेवलपमेंट इत्यादि पर फोकस किया जाए तो हम इसका लाभ ले सकते हैं और अपनी आर्थिक समृद्धि दर को, आर्थिक वृद्धि दर को बढ़ा सकते हैं। अब एक टर्म यूज किया जाता है T F R, total fertility rate क्या होता है, the average number of children expected to be born per women during her entire reproductive period, ठीक है। यानी कि कोई भी महिला जो जब तक वह उसकी मतलब उसके जीवन काल में जितना उसका बच्चों को जन्म देने की जो उसका पीरियड है उस दौरान एवरेज कितने बच्चों को जन्म दे रही है, ठीक है। तो that is, इससे हम एज स्पेसिफिक फर्टिलिटी रेट भी कहते हैं। दूसरा है इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट क्या है, ये बताता है कि it refers to the number of deaths of children under one, one year of age पर one thousand live birth in a specific time period, यानी एक निश्चित समयावधि के दौरान एक हज़ार जीवित जन्मों पर कितना, कितने बच्चों की जो है मृत्यु हो जाती है एक साल पूरा करने से पहले ही, ठीक है। इसे हम शिशु मृत्यु दर भी कहते हैं, ठीक है। उसके बाद है मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट, यानी कि, आ, एक निश्चित समयावधि के दौरान एक लाख जीवित जन्मों पर, ठीक है, कितनी मा-, मतलब जो माताएँ जन्म देती हैं उनमें से कितनी माताएँ जो हैं कॉम्प्लिकेशंस के कारण, प्रेगनेंसी के कारण उनका डेथ हो जाता है, उस नंबर को बताता है maternal mortality rate. Sex ratio क्या बताता है, प्रति एक हज़ार पुरुषों पर आ, कितनी महिलाओं की संख्या है। चाइल्ड सेक्स रेशियो भी यही बताता है कि जीरो से लेकर छः साल की उम्र तक प्रति एक हज़ार मेल पर कितनी फीमेल हैं। क्रूड बर्थ रेट क्या बताता है, the number of live births during the year divided by mid year population and multiplied by one thousand. और इसी प्रकार से क्रूड डेथ रेट भी the number of death during the year divided by mid year population multiplied by one thousand. Thank you. और आपको एग्ज़ाम के लिए और भी, ये तो मैंने आपको सिर्फ एक आइडिया दिया है कि आपको क्या क्या चीज़ें पढ़नी है, बाकी आपको इसी तरह से कितना, किस डिस्ट्रिक्ट में पॉपुलेशन डेंसिटी ज़्यादा है, कम है, चाइल्ड सेक्स रेशियो ज़्यादा है, किस डिस्ट्रिक्ट में कम है, और सारे भी फैक्ट्स पढ़ने पड़ेंगे एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से।